इसी इवेंट बाजी के सिलसिले में एक नया इवेंट आकर के अड़ हो चुका है और मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर सुच भारत अभियान के इवेंट के बारे में 2 अक्टूबर को गांधी जनती होती है तो क्या हो गया? एक अक्टूबर को तो हमारे मोदी जी का सवज भारत होता है ना हमेशा के लिए याद किया जाएगा इसी इवेंड बाजी में आज हमारे मोदी जी जो है एक बहुत तगड़ा कोलाबरेशन करते हैं और पूरे भहिया चीचा के आसार हैं या पर यूट्यूबर वाले मतब सारी कोशिशे करी जा रहें किसी तरीके से यूट्यूब चैनल चल जाए यहाँ पर कॉलाबरेशन आज किया गया अंकित बयानपुरिया के साथ दोस वो डोंड नो अंकित बयानपुरिया एक फिटनेस इंफ्लूएंसर हैं जो की रिसेंटली बहुत जादा फेमस हो गई यूट्यूब के उपर और इनोंने 75 डेस का एक फिटनेस चैलेंज यहाँ पर किया था अब इनकी खासियत या फिर यूएस पी आप ये कहलो ये है कि ये देशी स्टाइल में लोगों को वर्काउट करने के लिए और जादा मोटिवेट करते हैं और पूरी तरीके से देशी और ठेड भाशा में बात करते हैं जिसकी वज़े से इनको और जादा एकसेप्टेंस मिलती है हमारे देश के अंदर तो मोधी जी ने देखा कि कोई आदमी है अंकित बयानपुरिया उसके साथ कोलाबरेशन कर लूँगा तो भाईया मेरा यूट्यूब चैनल चल जाएगा पूरी तरीके से राहुल गांदी को पूरी तरीके से मैं यहाँ पर मात दे दूँगा अंकित बयानपुरिया का जो लोग जानते होंगे वो अच्छे तरीके से जानते होंगे कि उनका एक फेवरेट या फिर उनका एक बेस्ट डायलोग है जो की है राम राम भाई सार्या ने तो भई मोधी जी ने उसको ही कॉपी करके रख दिया मैं दिखाना चाहतू आपको स्क क्या बना दिया आपने क्यों आखिरकार कोशिश कर रहे हो फालतू की ओवर एक्टिंग क्यों पचास रुपे काटने बढ़ेंगे इस महीने की तनखा में से नहीं तो अब यह तो एक पार्ट इस वीडियो का इस वीडियो में क्या सफाई करी गई और किस जगह पे करी गई आपर एक बहुत तगड़ा सा इंट्रो बनाने की कोशिश करें और दिखाया कि मोदी जी ने बहुत कचरा उठाया है बहुत सफाई करी है मैं आपको बताता हूं जो लोग दिली से वाकिफ है यह जगा जो है लोदी गार्डन है और मैं कैसे बता सकता हूं यह एक दिवार ह रहता है क्योंकि लुटियंस डेली का एक बहुत बड़ा हिस्सा है बहुत पैसे वाले तगड़े पॉलिटीशन लोग यहां पर सुबह और शाम वॉक करने के लिए यहां पर इस तरीके की गंदगी देखी ही नहीं जाती है इससे साफ पता चलता है कि यह मात्रे एक स्क्रि पहला सवाल पूछने के बाद जिस तरीके से अंकित ब्यानपुरिया ने उसका रिस्पॉंस दिया है दबे मूसे ऐसा लगए कि रट्टा मार करके यहां पर अंकित का काफी बड़ा फैन हूँ लेकिन यार सॉरी यहां पर मतलब में उसकी तारीफ नहीं कर सकता क्योंकि यह एक स्क्रिप्टिड इवेंट साफ साफ नजर आ रहा है एक सेकेंड जरा दूबार इस वाले पार्ट को देखो यहां पर हमारे चीचा जो है वो सफाई जाडू मारने का काम कर रहे हैं लेकिन एक बोतल उनकी जाडू से ने खिसकाई जारे है बही मतलब मैं जानता हूँ द है लेकिन कम से कम थोड़ा तो इसको ढंक से कर लो थोड़ा तो इसको नैचुरल शो कर दो कम से कम कोशिश तो करो फिटनेस को जो लोग जानते है वो लोग अच्छे तरीके जानते होंगे फिटनेस के लिए तीन चीज बहुत जादा ज़रूरी है पहली एक्सेसाइज दूसरा और सबसे ज़रूरी होता है कि आपकी डाइट के और तीसरा सबसे इंपोर्टेंट होता है कि आपका स्लीप टाइम के जिससे कि आपकी मसल रिकावरी हो पाए मैं बहुत जादा बड़ा कोई बॉडी बिल्डर नहीं हूं या फिर फिटनेस एंथूजियास नहीं हूं जैसे बिगनर को भी यह बात अच्छे तरीके से पता है लेकि शायद मोदी जी को पता नहीं है यहाँ पर कह मैं कुद स्पोर्ट्स परसन था इंजरी के मारे तड़ा सा दूर स्पोर्ट्स था है पर मतल देख्या करते कि आप मैडल आयरता कुद परसनली फोन करें प्लेयर के पासे यह महिला रिसलर्स के बारे बात कर रहे हैं जिनसे मोदी जी मिलने भी नहीं गए ते जब वोटेस् यह सेम सीन्स ने को रिपीट किया यह था रहे है तो स्कृप्टिट कचरा था उसको ही बार बार घुमा गुमा के उठाने की कोशिश करी जा रहे है और जंता को दिखाया यह बहुत जादा सफाई कर दिया मोदी ने पूरा दिली साफ कर दिया अज सुबर उट अब जिस त एक इवेंट किया जाता है, इवेंट करते करते थकते नहीं है हमारे चिचा, आपको दिखाना चाहता हूं स्क्रीन के ओपर, कल 36 गड़ में हमारे मोदी जी की एक बहुत बड़ी रैली थी, वहाँ पर भाशन बाजी करने गए थे, और भाशन बाजी से पहले उनका वहाँ पर मोदी जी का गाना बजरा और एक बंदा और है स्टेज पे जो मोदी मोदी के नारे लगा रहा है, इसको कहते हैं, एपिक लेविल का नार्सिस्जम मतलब अपने आप से इतने जादा ऑपसेस्ट है, ऐसा लगता है, जब भी मेट की गीत हैं, सबसे जादा अपनी फेवरेट इसके साथ आगे बढ़ना चाता हूँ और कुछ और ट्रेंडिंग खबर आपको दिखाना चाता हूँ, इंटरनाशनल डंका बजरा भी, यह बहुत तगड़ा वाला, जारा साइड हो जगा बना दो, डंका डंका फेला हुआ चड़क के उपर, अपने स्क्रीन पर इसको दे डंका बजरा है, लेकिन अफगानिस्तान वाले अपनी MBC इंडिया में बंद कर रहे हैं, वो भी आज से एकदम October 1st को प्रेस रिलीज डिका ली, उसी दिन से यहाँ पर MBC को भी बंद कर दी, आखिरकार यह कैसा डंका है, मुझे समझ में यारा, कोई समझाओ प्लीज, हमार आट सम अफ दो रिसेंट थिंग इंडिया एंड यूस वाला ग्न वाला ग्न वाला ग्न जा रहे हैं, लेकिन या ऑपर अमेरिका को ला लाग नि दिखाई जारहें, वको याद दिला देना चाहते हूं, आंथनी बलेंकिन, जो की यूएस के स्टेट डिपार्मेंट के सेक्र जस्टिन टूडो जो इंदाम लगा रहा है इंडिया के उपर उसके पीछे युए से साफ साफ खड़ी हमारे को नजर लेकिन यहां पर बात करी जारी है कि जो भी इंडिया युएस कर रहा है उसमें आई सबसे पहले है पता नी कौन से ग्यान या पहले जा रहे हैं कि एक और एक और आपको दिखाना चाहता हूं कि screens के ओपर लाल आख कहीं दिख जाए तो मुझे बता देना support to India during G20 summit in Delhi General Affairs Minister Dr. S.J. Shankar said particularly I must say because I am in the country today the contribution the support and the understanding that we got from the United States to make a successful G20 I think that is something I would certainly like to recognize in public in Washington मतलब तारीफे करी जा रहे है जी ट्वेंटी में आपने कितना बड़ा हमारा support किया है अरे भी लाल आख कहा है लाल आख दिखाओ चीचा यह ती आज की खबरे और हमारे एवेंट चीचा के कुछ एवेंट साथ में इंटरनाशनल डंका आपका क्या रियाक्शन इन सारी ख जद हमारे आपका क्या है यह थाल आख का क्या इन सारी एवेंट साथ में आपका करी बड़ा हमारे जी एवेंट ढ़ारे उवेंटे कितना रहे है जाल आख